आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आपको व्हाट्सएप पर कॉन्टैक्ट शो नहीं हो रहे हैं, यहाँ पर आपको शो होता है No Whatsapp Contacts, तो ये प्रॉब्लम कैसे ठीक करें आइए जान लेते हैं। तो इस प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए आप व्हाट्सएप से बाहर आइए और उसके बाद अपने फ़ोन में सेटिंग्स को ओपन करिए और सेटिंग्स ओपन करने के बाद नीचे स्क्रॉल करिए। नीचे आकर आपको मिलेगा ऐप्स का ऑप्शन, इस पर आप क्लिक करिए। इस पर क्लिक करके आपको मिलेगा ऐप मैनेजमेंट या फिर मैनेज ऐप्स, इस पर आप क्लिक करिए। अब यहाँ पर आपके फ़ोन के सारे ऐप आ चुके हैं। उसके बाद नीचे आइए और नीचे आकर आपको मिलेगा व्हाट्सअप कुछ इस तरीके से, यहाँ पर देख सकते हैं। नीचे आकर आपको मिल जाएगा व्हाट्सअप। तो यहाँ पर आप व्हाट्सअप पर क्लिक करिए। व्हाट्सअप पर क्लिक करके ये वाला पेज आपके सामने आएगा और अगर आपको ये पेज नहीं मिलेगा तो आप व्हाट्सअप के आइकन पर लॉन्ग प्रेस करिए। लॉन्ग प्रेस करके आएगा ऊपर ऐप इन्फो, ऐप इन्फो पे क्लिक करिए। ऐप इन्फो पे क्लिक करके आप इस पेज पर आ सकते हैं। उसके बाद नीचे आइए। नीचे आकर आपको मिलेगा ऐप परमिशन या फिर परमिशंस के नाम से एक ऑप्शन, इस पर आप क्लिक करिए। इस पर क्लिक करके कुछ ऐसा इंटरफेस आपके सामने आएगा। यहाँ पर आपको मिलेगा अलाउड, नीचे मिलेगा not allowed. तो not allowed में जो परमिशन आ रही हैं, एक एक करके परमिशन पर क्लिक करिए, अलाउ पे क्लिक करिए, बैक आइए। इसी तरीके से allow only while using the app, इस पे क्लिक करके बैक आइए। तो इस तरीके से जैसा कि देख सकते हैं परमिशन को अलाउ करेंगे। तो यहाँ पर आपको कॉन्टैक्ट की परमिशन ज़रूर से अलाउ करनी है। तो जैसा कि देख सकते हैं सारी परमिशन हमने चालू कर ली हैं। अब यहाँ पर आप बाहर आ सकते हैं। उसके बाद अपने फ़ोन में व्हाट्सअप को ओपन करिए और ओपन करने के बाद यहाँ पर आप नीचे इस चैट वाले आइकन पे क्लिक करिए। ऊपर राइट साइड में तीन डॉट पे क्लिक करिए, नीचे रिफ्रेश पे क्लिक करिए और जैसा कि देख सकते हैं अब आपके व्हाट्सएप के कॉन्टैक्ट आ चुके हैं। अगर ये वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें।